साथियों नमस्कार, स्वागत है आपका अपने चैनल Hada vets club में। यह गाय पिछले पंद्रह दिन से खड़ी नहीं हो पा रही है। बहुत कुछ इंजेक्शन लगा दिया, बहुत कुछ इलाज कर दिया, लेकिन फिर भी यह गाय पंद्रह दिन से खड़ी नहीं हो पा रही। आखिर इसका क्या उपचार किया जाए ताकि यह जल्दी से जल्दी खड़ी हो जाए, इसको कौन से इंजेक्शन दिया जाए या इसका कुछ और भी उपचार किया जाए ताकि इसको जल्दी से जल्दी ठीक किया जाए। साथियों बहुत ही अच्छी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलेगी। अभी तक यदि आपने Hada vets club को सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। ये एक पशु मालिक ने मुझे वीडियो पहुंचाया है और उन्होंने कहा है कि यह गाय पिछले पंद्रह दिन से खड़ी नहीं हो पा रही। बहुत कुछ कैल्शियम भी लगा दिया, बहुत इसका इलाज भी कर दिया, लेकिन उसके बाद भी यह गाय उठने का नाम नहीं ले रही है। आखिर इसका क्या उपचार किया जाए। जब मैंने इस गाय की हिस्ट्री ली, पशु मालिक से पूछा कि आखिर इसको क्या हुआ था, तो पशु मालिक का कहना है कि यह एक दिन अचानक से नीचे गिर गई थी, उसके बाद यह दूसरे दिन फिर खड़ी हो गई, लेकिन फिर नीचे बैठ गई और उसके बाद यह बिल्कुल भी खड़ी नहीं हो पाती। लेकिन इस वाली गाय में एक कॉमन बात यह है कि इसके तीन पैर तो सही है, लेकिन एक पैर इसका जमीन पर नहीं टिकता है। वहीं से हम अंदाजा लगा सकते हैं कि इसका एक पैर फ्रैक्चर है, जैसा कि आप इस वीडियो में देख रहे हैं और पशु मालिक आपको दिखा रहे हैं कि इसमें आखिर मिस्टेक कहाँ है। साथियों ऐसे वाले केस में आप चाहे कितना भी कैल्शियम लगवा ले, आप चाहे कितने भी इंजेक्शन लगवा ले, लेकिन फिर भी ऐसे पशु को आप ठीक नहीं कर सकते। तो फिर क्या कर सकते हैं? तो साथियों ऐसे वाले पशु में कॉमन बात हमें यहाँ पर दिख रही है कि इसके तीन पैर सही है। यदि डाउनर काउ सिंड्रोम होता या पशु कमजोर होता या पशु में और किसी चीज की डेफिशिएंसी होती तो पशु पिछले दोनों पैरों से खड़ा नहीं होता है। लेकिन जिस पशु मालिक की गाय भैंस एक पैर में दिक्कत आ रही है, वहां पर हमें समझ जाना चाहिए कि यहाँ पर या तो इसका पैर टूटा है या फिर पैर में फ्रैक्चर है। पशु मालिक ने बताया कि यहाँ पर हमें सॉलिड बाद में दिखा है, हमने किसी जानकार को बुलाकर दिखाया है। ये जैसा पशु मालिक आपको दिखा रहे हैं, यहाँ से इसका पैर फ्रैक्चर है। तो अब ऐसे वाले पशु में या तो आप इसको प्लास्टर चढ़वाइए या आप इसको ऐसे डॉक्टर के पास ले जाइए जहाँ पर पूरी प्लास्टर की सुविधा हो और वहाँ से इसको प्लास्टर लगाकर ठीक किया जा सकता है। लेकिन आप इसको कितने भी इंजेक्शन लगाएंगे तो आपका पशु ठीक नहीं होगा। साथियों आपकी भी यदि कोई गाय भैंस खड़ी नहीं हो रही है तो आप उसको पहले अच्छे से देखें, अच्छे से डॉक्टर को दिखाइए कि कहीं उसमें कोई फ्रैक्चर तो नहीं है, कहीं उसमें कोई टूट फूट तो नहीं है। आप अंधाधुंध कितना भी इलाज कर लेंगे तो भी आपका पशु साथियों खड़ा नहीं होगा। जानकारी अच्छी लगे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना। धन्यवाद।